दूरी नर्टी इतराय तबीयों, मैं यह, मैं इहादी बिड़ोगा हम लेजाने पहले सक्र में विश्व रापार संव्यधन समझोता और क्रशी विशेपर होने वाले दुष्प्रभाव खास कर खिसानों के ऊपर होने वाले दुष्प्रभाव वाले में थोड़ी बात किया अगे ही विश्व रापार संव्यधन समझोते में जैसा मैंने आप से कहा लगबाद दो हजार शर्ते हैं दोजान में से कुछ क्रशी विशेची शर्तों पर सबी बात किया उसी विश्व रापार संव्यधन समझोते में एक शर्त है जिसके आधार पर हमारे देश की सर्तार में वेलिम एबिट एक्स मुल्य वर्धित कर देश में लागू परने का फैसला किया फिलहार हमारे देश में अठारे राज्यों ने मुल्य वर्धित कर लागू किया है एक अप्रेल से दोड़ जार पांच से बाकी बारे राज्यों ने मना कर दिया कि हम लागू नहीं करेंगे हमारे देश में वेलिम एबिट टेक्स के बाले में बगनुत योगा जो समझोता है उसकी शर्फ चाहिए जिस पर सरकात जोड़ दे गही है विश्व यापार समझोते में एक शर्फ है कि टैक्स का धाचा ऐसा होना चाहिए जो दूसरे देशों में किया हुआ है या बनाया हुआ है अब दूबाग या सौबाग जो भी का ये डगनु टि ओ जो साइन करने वाले देश हैं उन मेंसे अधिकांच देशों में वैट है वेल्य राजिट तैक्स है सभी देशों में नहीं है डगनु टिओ एग्रिमंट जोने साइन किया है उसमें से एक देश है अमेरिका, वहां पर वैट नहीं है इसी तरह से डग्लू टियो जिन्होंने साइन किया है उसमें से एक देश है एरा, वहां वैट नहीं है एरान, एरान में वैट नहीं है ऐसे लेटिन अमेरिका के कई सारी देश है वहां भी वैट नहीं है लेकिन यूरोप के कई देशों में वैट है फ्रांस है, जर्मनी है, स्वीदल है, स्विजलेंड है, बेल्मार्क है, नौर्वे है ऐसे कई देशों में वैट है तो हमारे देश में पहली बाट जो वैट लाने के लिए सरकार की दौरा कही गई है वो ये है कि चुँकि विश्व व्यापार संगठन सब्जोते की शर्थ है इसलिए हमको बैट लाना है शर्थ क्या है? कि जैसा दूसरे व्यषों में है अधिकांश देशों में है रहता ही टैक्स की व्यवस्ता आपको करनी है तो अधिकांश देशों में बैट है तो भारत में भी बैट लाना है ये एक शर्थ है अब हमारे देश की सरकार बैट के बारे में इतना तो कहती है कि विश्व व्यापार संगठन सब्जोते की शर्थ के अलूप हम बैट ला रहे हैं लेकिन बिश्व व्यापार संगठन संगठन में ये नहीं है कहीं पर कि वैट लाना तो कैसे लाना किन आधारों पर लाना उसका tax rate कितना रखना उसके कितने slab बनाना उसमें कितने classification करना उसमें penalty क्या होना उसमें punishment क्या होगा उसमें फ्रमोशन के लिए क्या होगा ये सब कुछ नहीं है बस एकी बार उसमें लिखी हुई है कि जैसा दूसरे देशों में है वैसा ही वैट भारत में आप लाईए अब सरकार क्या तर रही है आधा सच बोल रही है और आधा छुपा रही है जैसा दूसरे देशों में है वैसा वैट लाईए ऐसा उसमें है लेकिन हिंदुस्तान की सरकार वैट तो ला रही है लेकिन दूसरे देशों जैसा भी ला रही है दूसरे देशों में जो वैट है उनकी कंडिशन्स अलग हैं बिलकुल भारत की तुलनाम है 123 देशों में जहाँ जहाँ वैठ है वहाँ सभी जगहों पर सरकारों ने सारे तरहे के दूसरे टेक्स खतम करके वैठ लाया भारत देश की सरकार दूसरे सभी टेक्सों के साथ वैठ ला रही है सबसे बड़ा अंतर यह जैसे जर्मनी है, फ्रांस है, देनमार्क, नॉर्वेल, लेटन अमेरिका की देश है, कुछ अफरीका की देश है, सब जढ़ें जहां जहां बैठ है, वहां कोई भी देश में सेंट्वल एक्साइज ड्यूटी नहीं है, केनुरिय उत्पाद कर नहीं ह सेंट्वल एक्साइज ड्यूटी नहीं है, राज्य उत्पाद कर नहीं है, सेंट्वल से इस टेक्स नहीं है, CST नहीं है, SST नहीं है, राज्य भूत्री कर नहीं है, सर्विस टेक्स नहीं है, प्रोफेशनल टेक्स नहीं है, मिनिसिपल कॉर्पोरेशन टेक्स नहीं है, रो हमारे भारत देश की सरकार ये सारे टैक्सों के साथ वैद को लागू कर रहे है तो अंतर क्या है अंतर ये है कि आप जब सारे टैक्स खतम कर दे उसके बाद एक टैक्स लाएं तो बहुत लाग होता है सरकार को भी लाग होता है जनता को भी लाग होता है जनता acağल आप क्या हुटा है, चीज़े अस्ति हो जाती है जब टैक्स कम लगेंगे, एक ही टैक्स लगेगा आप कलपना करो कि एक किसी वस्तु पे 14-15 टैक्स है फिर वो सब हटा कर एक ही टैक्स आ जाए तो वस्तु सक्ति होने वाली है और वस्तों के सस्ते होने से विक्री ज़्यादा होती है विक्री ज़्यादा होती है तो सरकार को टेक्स ज़्यादा मिलता है टेक्स ज़्यादा मिलता है तो खजाने में पैसा ज़्यादा आता है तो जब बहुत सारे टेक्स खतम करके एक टेक्स लाया जाता है तो सरकार को बहुत लाग होता है और जनता को भी लाग होता है जो व्यापार करने वाला वर्ग है उसको भी लाग होता है सब को लाग होता है तो जिन 120 सेशों ने वैक लाया है भारत से पहले उन सभी ने अपने सभी तरह के बूसरे टैक्स खतम करके वैक लाया है दो तरह के tax दुनिया में होते हैं एक direct tax होते हैं एक indirect tax प्रत्यक्षकर अप्रत्यक्षकर प्रत्यक्षकर का माने जो सीधे आपसे ले लिया जाए ऐसा tax direct tax तो प्रत्यक्षकर की श्रहनी में दो ही कर आते हैं दो ही tax आते हैं एक तो income tax होता है आये पर होता है दूसरा होता है निगम पर corporate tax corporate tax भी income tax ही है लेकिन वो company ओपर लगता है और income tax जो है व्यत्तिदत लोगों ओपर लगता है तो direct tax दुनिया में दो income tax, corporate tax indirect taxes देर सारे जैसे central exercise duty मने केंडरिय उच्पाद कर वस्तों के उच्पादम पर लगने वाला ये indirect tax है जैसे CST, केंडरिय विक्री कर जैसे SST, राज्य विक्री कर जैसे service tax, जैसे professional tax road tax, toll tax ये सभी indirect tax है तो दुनिया के जबी देशों ने जहां भी वैट लाया है और वैट बहुत सफर है और वहां की जन्ता बहुत प्रसंन है वैट से, सरकार बहुत प्रसंन है वो देश हैं जिन्होंने बाकी सब tax हटा के एक tax लाया वैट हमारे जश की सरकार क्या करने जा रही है कि सारे के सारे tax को रखने के बाद वैट ला रही है इसका माने कोई tax कम नहीं हो रहा है बल्कि एक नया tax बरने जा रहा है तो परणाम क्या होगा परणाम सीधा-सीदा ये है कि वस्तों और महिंगी हो जाएगी हमारे भारत देश में जिन राज्यों में एक अपरेल 2005 से बैट आया है उनकी संख्या अठागा है उन राज्यों में पिछले 4-5 दिनों में वस्तों के गाम 15-20 प्रतिशत बढ़ गए है जैसे स्कूटर, मोटरसाइकल, कार सब के दाम बढ़े हैं 15-20 प्रतिशत और ये तो स्कूटर, मोटरसाइकल, कार को ऐसी चीशे हैं जो एक खास वर्गी के लिए है साधारन वर्ग के लिए काम आने वाला गेहूं का आता उसका भाव बढ़ गया चने का आता माने बेसन का भाव बढ़ गया है मिर्शी का भाव बढ़ गया धनिये का बढ़ गया जीरे का बढ़ गया पुदीने का बढ़ गया वोज धर में काम आने वाली मसाले हैं उनका भाव बढ़ गया क्यों? क्योंकि वहाँपर पहले तो टैक्स थे ही उसके साथ रिकोर आ गया वैट तो इसलिए यहां मेंगाई बढ़ेगी मेंगाई बढ़ेगी तो लोगों को तक्लीफ होगी वैसे ही इस देश में बहुत ज़्यादा टैक्स है वैद आने के बाद तक्लीफ और बढ़ने वाली है क्यों? हमारे भरत में क्या होता है और दुनिया के दूसरे देशों में क्या होता है दूसरे देशों में जहां भी वैट है वहाँ पर वैट जो है न सिंगल पॉइंट है सिंगल पॉइंट का मनें एक बार लेने वाला एक बार दिया जाने वाला भारत में जो वैट आया है वो बहुत सारे बुंदूओं पर आ रहा है multiple point है हमारे हाँ बैट कैसा है बैट का मतलब है वो कोई बस्तू को जितनी बार आप बेचो उतनी बार उस पर tax कोई बस्तू को आप जितनी बार बेचो उतनी बार tax जैसे मैंने इनसे कोई चीज 100 रुपई में खरी दे तो इनोंने मुझे बेची तो ये उस पर tax भरेंगे बैट अब वो बस्तू को मैं इनको 1.500 रुपई में बेचो तो मैं भरूंगा फिर बैट ये 1.500 रुपई से दोसों में उनको बेचे ये फिर भरेंगे उस पर tax वो किसी को और 300 रुपई में बेचे फिर भरेंगे तो जितनी बार विक्ती रहेगी उतनी बार उस पर tax लगता रहेगा भारत में इस सरह का वैट आ रहा है दूसरे देशों में क्या है जब इनोंने मुझे वो बस्तू बेची एक बार इनोंने tax दे दिया तो आगे वो कितनी भी बार विके उस पर कोई वैट नहीं तो जिन देशों में single point वैट है वहाँ बहुत मजाए एक ही बार देना है tax तो व्याबारी भी खुश है ग्राहत भी खुश है उत्पादन करने वाला भी खुश है सरकारों ने एक नियम बना रखा है और वह बहुत अर्वुत नियम है भारत में ऐसे नियम की हम सिर्फ कल्पना कर सकते हैं या पत्ने में सोच सकते हैं सभी बेट्वां में जहां वैट है वहाँ नियम ये है कि व्याबारी जब वैट भरता है तो उसका पूरा खाता सरकार के पास और व्याबारी के पास रहता है आपने इस साल मान लीजे 10,000 डॉलर टेक्स दिया पिछले साल आपने 20,000 डॉलर दिया उसके पहले 50,000 डॉलर दिया आपका टेक्स पूरा जमा होता चला जाए और आपको एक सर्टिफिक्स मिलता रहेगा हर साल तो सर्टिफिक्स में लिख दिया जाएगा कि अब तक आपका इतना टेक्स आप दे चुके है ये हैं फिर क्या होता है कि जिस दिन आपको कोई सकलीफ आई सकीन क्या आई मान लीजे आपका व्यातार चौपट हो गया चौपट होने के कही कारण है मान लीजे सुनामी भुकम पा गया उसमें आपकी दुकान डूप गई या आपकी फैक्टरी डूप गई या भुकम पा गया जंगला आगया आज लर गई कुछ भी हो गया तो आपने जो टैक्स भरा है वो पूरा का पूरा आपको वापस मिलेगा क्यों आपो दिबारा व्यापार शुरू करने के लिए सबी दूरों के देशों में वैट जो है इस हिसाब से लगता है माने वैट देने वाले व्यापारी को मालूम है कि उसका दिया हुआ टैक्स का एक एक पैसा सुरक्षित है जब जरुदत पढ़ेगी तो उसको मिल जाएगा जरुदत नहीं हैं तब तक तरकार उसका इस्तेमाल कर रही है और सरकार उसपर आपको व्याज दे रही है इंट्रेक्स के करने व्याज की दर क्या है? आपका दिया हुआ टेक्स एक तरह से आपके बैंक के एकाउंट में रखा हुआ धन है जिसको जब चाहें आप निकाल सकते हैं जरूरत के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं जरूरत बर ऐसी होनी चाहिए जिससे सरकार कंविंस हो मैंने क्या कहा आपसे अगर आपके कोई नुकसान नहीं है तो आप में निकाल पाईएंगे अगर कोई नुकसान हो लिया है तो सरकार खुद आपको बुला कर सारा दे देगी कि अब आप इससे दुबारा भ्यापार पिछले 57 साल बे सरकारों ने जितने टैक्स लिये हैं कभी आपको ऐसा लगा कि कोई सरकार आपके दिये हुए पैसे को वापत आपको देदे उप्योग करने की यहाँ की सरकार को जौन की तरह से फून जैसे पीते रहना पीते रहना पीते रहना उस इस्थती में वापत दे कोई कलपना नहीं और इंट्रेस्टिंग वार कि जिन देशों में बैट है खासकर यूरोप के देशों में दुनिया में सबसे पहले बैट आया दुनिया में सबसे पहला बैट लगाने वाला देश है जर्मनी तो उन देशों में जो दर है टैक्स की दर वो अधिव से अधिव मैक्सिमम 6% 6% से ज़ादा कोई भी मस्तूपर बैट नहीं है भारत में क्या है भारत में अधिक से अधिक बैट की दर 20% अब कुमानों में भारत में बैट की दर के 4 प्लेव है 1 है जिस पर 0 बैट है 1 है जिस पर सारे 4% बैट है 1 है जिस पर सारे 12 प्रतिशत रह और 4 ही एट क्लेब है जिसमें 20% 20% वाली जो बस्तों में है वो पेट्रोलियम प्रॉडक्ट है दीजल है पेट्रोल है केरोसिन है लपीजी है सी एंजी है यूरिया है डियकी है सुपर कॉस्टेट है ये यूरिया दीए पी सब सब्सक्राइब प्रॉडक्ट में आते तो इन पर 20% के हिताब से है और वहाँ बेटों में 6% से ज़्यादा कहीं भी नहीं है जर्मनी में हाईर्स टेक्स रेट है रेट का वो 6% तो वहाँ देख 6% है और वो भी एक लिंदू पर है एका देख दिया दिया चुक्ती हो गए यहाँ 20% है और बार बार है तो मैंने अभी दोले दिन पहले हिताब निकाला हिंदुस्तान में क्या होता है सामान में रूप से कोई वर्स्तू कारखाने में जब बनती है और ग्राहत तक पहुचती है उसके पहले वो 3-4-5 हाथों में से गुज़रती इस्टॉपिस्ट के पास गया डिस्टुब्यूटर के पास गया एरिया रितेलर के पास गया फिर रितेलर के पास आया और भी एकाद इसमें बीच की कली हो सकती है कि यहां आमने मुप से 4-5 हाथों में गुज़रकर वस्तू ब्राहत तक पहुंच रही है तो जहां क्या होगा बार बार वैट लगेगा तो 20% वाली वस्तू में मैंने हिताब जोड़ा है तो वैट की गर अगर चार जगे हम मानने चार हिस्तानों से गुलरती हो तो 34% तक आता है वो टैक्स 20% वाली क्लैसिफिकेशन और वहां से 6% आता है तो उनके यहां क्यों वैट सखल है और यहां सखल उने की संभावना क्यों नहीं है तो उसका यह एक मैं कमतर दिन बता जा और इससे लिए जाना महत्त की एक और बात है कि जिन देशों में वैट का कानून लाजू है उन देशों में कानून को लाजू करने वाले जो अधिकारी है उनको कोई अधिकार नहीं है किदाए उसके किदे टेक्स अकथा करें और खजाने में जमा करें बाकी कोई अधिकार नहीं बाकी सब उनकी ड्यूटी है राइस कुछ नहीं है आप ड्यूटी और राइस में अंतर समझे करतब जेए अधिकार कुछ नहीं बहात उनको अधिकारी भी नहीं कहा जाता है इसके जिवो आपके पास आए और आपके पास जो बैट की धनराशी है वो लेके सरकार के खजानी में जमा कर लिए। इससे जादा कुछ है। भारत में क्या है। भारत में जो टेक्स कलेक्टर है उसको सब तरह के अधिकार सरकार में दे दिये। कैसे कैसे अधिकार दे दिये हैं जैसे वैट को लागू करवाने वाला जो अधिकारी है वो कौन होने वाला है वो सेल्स टेक्स ओसीसर होने वाला या सेल्स टेक्स खमिशनर या सेल्स टेक्स इंस्पेक्टर मने सेल्स टेक्स का जो विभाग था विक्री कर विभाग उसी को सर क्या क्या है हमारे यहां कोई भी अधिकारी जो बैट ले रहा है वो कभी भी आपकी दुकान में आ सकता है और आपका कैश चेक कर सकता है आपका जो गल्ला है, रकम जहां आप रखते हैं, कैश बॉक्स है, उसको खोल कर चेक कर सकता है, नोट गिन तकता है कि इसमें कितना रखा हूँ, फिर आपके गल्ले में जितना कैश है, उसके हिसाब से आपके पाफ सारे रिकॉर्स होने चाहिए, माली जो मेरे गल्ले में दस अजार रुपई निकला, तो दस अजार रुपई का मैंने क्या बेचा है सवेरे से अभी तक, वो सभी रिकॉर्ड होने चाहिए, चाहिए उसमें दस पैसे की चीज बेची हो, या दस अजार की बेची हो, अगर वो रिकॉर्ड में पाफ नहीं है, उसी शौन को जुर्माना करेगा और जुर्माने की मियूनतम धंगाशी दस हजार रुपए मानें अगर दस ऐसे का आपने लेंडें किया है और उसका तालत बराबर नहीं है आपके पास तो दस हजार का जुर्माना कर सकता है आगे अगर आप उसका 10,000 रुपई का जुर्माना उसने किया तो उसका वो टाइम देगा कि 3 दिन में भरना या 2 दिन में भरना या 5 दिन में भरना और आप में नहीं भरा तो तो उसको क्या अधिकार है वो आपके घर की मोटर साइकिल उठाके ले जाएगा स्कूटर उठाके ले जाएगा साइकिल उठाके ले जाएगा कार उठाके ले जाएगा उसको बेचकर 10,000 रुपई निकाल लेगा ये उसको अधिकार है और इसके भी आगे अगर आपने जुर्माना नहीं भरा तो वो आपके बैंक में जा सकता है बैंक में का आपका कोई खाता चलता है तो बैंक को ये कंपर्शन किया है वैट में कि ब्यातानियों के सारे खाते वैड ओपीसर के सामने वो डिस्क्लोज का है बैंक इसके लिए बात दे है तो बैंक के खाते आपके चेक करेगा उसमें अगर दस अजार से जादा रकमें तो निकालियेगा और आपका जुर्माना पट गया आपको बता दिया जाएगा कि आपके खाते से निकल वाले और अगर बैंक में नहीं मिला कुछ तो आपके घर चला जाएगा आपके घर का लौकर तोड़वा सकता है उसमें अगर गहमे रखते हैं आपकी पत्नी के तो उनको ले जाते बेच लेगा आपके घर में अगर कोई भी संपत्ति उसको मिल जाए जिसकी कीमत दत हजार रुपे या उससे जादा है उसको ले जाते हैं बेचके वो अपना जुर्वाना बस होगे और मांगो कुछ भी नहीं है आपके घर में और उसको जुर्वाना बस सुनना है आप घर से भागे हुए हैं तो आपकी गिरफतारी के लिए भारन टिश्व पर आ सकता है और गिरफतारी में आप नहीं हो पाएं तेश्व तो आपकी पत्नी की गिरफतारी करा सकता है पत्नी नहीं है अगर आपके घर में आपकी बेहन है बेहन की गिरफतारी करा सकता है बेहन नहीं है मानियो बेहन के पती है उनकी गिरफतारी करा सकता है अगर आपके घर में आपकी बेटी है बेटी शादी शुदा है और उसका पती है मानि आपका जमाई वहां तक गिरफ्तारी करवा सकता है इतने अधिकार टैक्स वसुरिये वाले अधिकारी को दिये हुए दुर्भाई हमारे देश का ये है कि ये सारे अधिकार एक ऐसे डिपार्टमेंट को दिये जा रहे है जो महा भष्ट है या महा हराम खोर आप जानते हैं कि सेल्सेक्स डिपार्टमेंट में कितना भष्टा चाल और कितने घोटा में होते है अभी थोड़े दिन पहले मैंने टीवी पर देखा था आज सक न्यूज चैनल में कि दिल्ली का जो सेल्सेक्स डिपार्टमेंट है जहां कमिशनर रंक का अधिकारी बढ़ता है दिल्ली जी तरकार के नाट के नीचे वहाँ चोरा की अधिकारी है बिना रिश्वत के फाइल भी इधर से उधर नहीं करते हैं और उस सेल्सेक्स ऑफिस में गजब का समाजवाब है सोशलिजम वहीं पहते है दुनिया में अगर कहीं सोशलिजम है तो सेल्सेक्स गुणाद में है दिल्ली में वो कैसा सोशलिजम है अधिकारी जब सभेरे गक्तर में आता है तो अपनी सारी जेव जार पर आता है एक उप्रुप्या उसमें नहीं होगा जेव में दस्पैसा भी नहीं हो सारा खार पर आएगा मने खाली जेव आएगा उसके बार जब शान को रापस जाता है तो क्लर्क ग्रेव के अधिकारी के पाथ कम से कम धाई से तीन हजार होता है और कमिशनर रेंगी अधिकारी के पाग पचाथ साथ हजार से आगे कुछ की होई सकता है ये आज से थीवी चैनल में हमने देखा और जोड़ा जाएगी ये सब करमचारी 81 होके पैसा बसूलते हैं साइट के रेट फिक्स हैं समाज बात कितना जोड़ा है यहां पर सोशलिजर है जिस जिस अधिकारी ने रुश्मत खाई है भूस खाई है पूरे दिन है शाम को पाच पजे एक मेच पर पूरा पैसा निकालके इकठा करते हैं और गिनते हैं और फिर उसके बाद डिस्टिब्यूशन होता है डिस्टिब्यूशन में नियर यह है कि कमिशनर को ज़ादा उससे लीचे को कुछ कम उससे लीचे को कुछ कम अंतमच अपरासी को भी मिलता है तो रोज्शाम को ओनिकाली जब भर जाते हैं तो सामानिक क्लर्क की जिव में तीन सारे तीन हजार का होता है और कमिशनर की जिव में पचास हजार से उपकर कुछ भी हो सकता ये रोज का है दियी के टेस्टर्स डिपार्टमेंट का और अगर दियी में ये हाल है जहां केंदर सरकार की राजधानी है और जहां राग्दी सरकार की रालधानी है वहां इतना खुले आम अगर भृष्टाचार चल रहा है तो भिलाई में, राइपूर में, बिलास्तुर में, जबदलपूर में तो क्या होता होता है ऐसे भृष्टाचारी हराम खुर अधिकारियों को इतने अधिकार दे देना वैता ही है बंदर के हाथ में उस तरह दे देना ताकि वो गला देता रहेगा अब इसमें क्या होने वाला है कि अधिकारी अगर आपसे खुलनस खा गया तो रगल देगा इतने अधिकार उसके पास और मज़े की बात यह है कि अधिकारी अगर गल्टी करे तो उसके खिलाफ आप कुछ नहीं कर से वैट में ऐसा कोई प्रावधान नहीं सेल्स टेक्स में तो आज यह है कि अगर अधिकारी ने गल्टी की तो आप उसके खिलाफ अधालत में जा सकते हैं sales tax के अपने court हैं, income tax के अपने court हैं, आप वहाँ जा सकते हैं, और high court में भी जा सकते हैं, supreme court में जो जाई सकते हैं, वैद का अधिकारी अगर आपके खिलाज कुछ गल्पी किया, तो आप उसकी शिकायत कहीं नहीं कर सकते हैं, ऐसा कोई forum नहीं है, सरकार कह रहे हैं कि हम इसको विचार करेंगे थोड़े दिल में, कि ऐसी विवस्था बने, अभी तक नहीं है, और ऐसी इस्तिती में अधिकारीों को सारे अधिकार दे लेना, आपकी संपत्ती जब्त करने का अधिकार, आपको बोरन चुशू करने का अधिकार, गिरफ्तारी क अधिकार, आपके बेंक से पैसा निकाल कर जुर्माना वसूल लेने का अधिकार, आपकी संपत्ती बजार में बिकवा कर जुर्माना वसूल लेने का अधिकार, ये इतने खतरना का अधिकार हैं, जो कभी अंग्रे जोने भी इस देश में किसी टेक्स कलेक्टर को नहीं दि दूसरे देशों में इतना रिखा हुआ है कि जैसे दूसरे देशों में बैठ है वैसे आप भी लाइए लेकिन दूसरे देशों में इतना तरल और आसान बैठ है वो यहां लाने की कोशिश है और सबसे महतु की बाद जिन देशों में बैठ है यूरोप में और यूरोप के प कारी को salary नहीं मिलती है बगार नहीं मिलती है कमिशन मिलता है आपने बाद लीजे दथ हजार डॉलर पैक्स अकठा किया तो उसमें 1% commission आपको मिला या 2% 2% से जादा कहीं नहीं है salary नहीं है salary नहीं है emoluments नहीं है balances नहीं है कुछ है बस आपको commission है उस commission की आमंदनी से आपको अपना घर maintain करना है किसी भी vet officer को सरकार का घर नहीं मिलता सरकारी भंगला जो मिलता है ना यहाँ जैसे commissioner है किसी भी दुनिया जो देश में vet इकठा करने वाले किसी अधिकारी को सरकारी घर नहीं मिलता उनको अपने किराई के घर में रहना है या अपने घर में रहना है सरकारी कार नहीं मिलती अपनी कार रखनी है उसका diesel खर्चे maintain करने है मोबाईल सरकार नहीं देती मोबाईल अपना रखना है टेलिफोन भी सरकार नहीं देती आपको टेलिफोन का खर्चा खुद वहन करना कोई सरकार सुधाने सरकार आपको कमीशन दे रही है उससे आप अपनी सुधिनाई बनाई है मैंटें करिए और हर अधिकारी को एक एरिया बांट देया जाता है उतने एरिया में आप टेक्स इकटे करते रहिए अपना कमीशन उसमें से लेते रहिए गवस्का चलाते रहे और उससे भी मज़े की बाद एक साल के बाद उस अधिकारी से टेक्स कलेक्शन का काम वापस लिया जाता है एक साल मिनीमम अधिक से अधिक तीन साल माने कम से कम एक साल वो काम करेगा अधिक से अधिक तीन साल हर हालत में तीन साल के बाब उससे काम वापस लिया जाएगा फिर अगर वही अधिकारी थैस कलेक्टर दुबारा वो काम करना चाहे तो सरकार की एक परिक्षा उसको पास करने पुड़ी है सरकारिक इंतहान लेती है उसका उस इंतहान में बैठने के लिए उसको एक सर्टिफिकेट लगता है और वो सर्टिफिकेट उसको देने वाला कौन होता है जो टैक्स भरने वाला नागरिक है वो उसको सर्टिफिकेट बना के देता है Certificate क्या देता है कि ये अधिकारी बहुत इमांदार है ये बहुत महंती है ये बहुत करमठ है ये अप्षंद नहीं बोलता है इसको गुस्ता नहीं आता है ये कभी गाली नहीं देता है ये टेक्स अदा करने वालों के साथ इज़त के साथ पेश आता है ऐसे ऐसे उसमें आज़ दस पॉइंट रहते है आप उसको टिक टिक करिए जब वो उसमें Certificate लेके जाएगा जमा करेगा तब सरकार उसको दूसरी बार इम्तहान में बैठने की अनुमती देती ये लिवस्ता है तो इसलिए वो टैक्स टिकथा करने वाला उसके सिर्फे हमेशा तलवार लटकती रहे कि अजर मैंने थोड़ा भी बत्तमीजी की तो मेरा PR करेक्टर से जबरिकेद गया तो इसलिए वो कभी भी बत्तमीजी नहीं करता टैक्स देने वालों के इसलाम ना अप्षब्द बोलता है ना जाली देता है ना भत्तमीजी करता है और ना उनको हैरान परिशान करता है कुछ देशों में ऐसा भी है कुछ देशों में तर्दहान देना पड़ता है लेकिन कुछ देशों में अद्वुत व्यवस्था है ये जो Norwegian countries है वहाँ क्या होता है कि टैक्स लेने वाले कलेक्टर को चुनाव लगना पड़ता है कि इलक्षन में खड़ा होना पड़ता है और उसको मैक्सिमम गोट मिलने तो दूसरी बार वो ये काम कर सकता है और वो गुष्ट उसको कौन देता है जो टैक्स देने वाला है वो गुष्ट बोट देता है एकी नवस्थाएं है जिन पर बैट लागू है और वहाँ बहुत सफल है सफल होने के कारण मैंने आपको बता दिये जनता बहुत प्रसंद है क्योंकि जनता उपर है टैक्स लेने वाला नीचे जनता थोड़ी भी नाराज हो गई तो अभिकारी की खैर नहीं थोड़ी भी नाराज हो